हलो एंड वेलकम तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लॉरेंस होस्मेन की दन्यू हैंग मैं ठीक तो अगर आपको आथर के बारे में जानना है तो उसके लिए हम एक अलग सा छोटा सा वीडियो बना रहे हैं तो वो आप वहाँ पे हमारी चैनल पे देख सकते हैं तो आज हम सिधे अपनी टॉपिक पे चलते हैं तो ये जो दन्यू हैंग मैं हैं लिखी गई है 1930 में तो ये है क्या है ये एक वन एक्ट प्ले है तो ऐसा प्ले जिसमें सिर्फ एक एक्ट किया गया है तो ये बाकी सारे plays से different होता है one act play क्योंकि बाकी सारे plays में more than one act होता है जैसे कि दो, तीन, चार acts हो सकते हैं but one act play में सिर्फ एक act होता है तो इसलिए ये जो हमारी the new hangman है तो ये आपको याद रखना है ये एक one act play है और 1930 में लिखी गई है लोरेंस होस्मेन के दौरा ठीक, तो चलिए हम line to line translation करते हैं इसका, आपको समझाने की कोशिश करते हैं इंशाला, मैं ये उमीद करता हूँ कि आपको समझ में आए the new hangman is a one act play which raises some grave social issues and forces want to think about main made systems and institutions तो ये जो new hangman है ये इनसान के अंदर एक ऐसी curiosity पैदा करता है जो जिससे इनसान जो है सोचने लगता है कि जो हम इनसानों ने system बनाए है या institutions बनाए है उनके बारे में सोचने पर इनसान को मजबूर कर देता है तो यहां पे story है एक hangman की hangman यानि कि जिसको हम जलाद भी कहते हैं इसको लटकाने के लिए अपॉइंट किया जाता है जैसे कि जेल में आपको पता ही होता है तो यहां पे क्या है a newly promoted hangman is to carry out an execution but refuses to do it अब क्या है कि यह जो नया जो रेक्रूट किया गया है hangman तो इसको जो है एक execution जो है उसको carry out करना होता है एक बंदे को लटकाना होता है या उसको मार देना होता है ठीक तो हम यहां पे लटकाना ही कहेंगे तो हमारे यहां पे system है इंडिया में तो वहां पे आकर फांसी होती है किसी को तो लटकाया जाता है जिसके लिए फिर एक जलाद को लाया जाता है ठीक तो यहां पे इसको भी एक execution करनी थी एक बंदे को मार देना था जिसको punishment सनाई गई थी court के द्वारा ठीक तो इसको इसको जो है kill करना था execute करना था बट यह जो बंदा है यह ऐसा करने से totally इंकार कर देता है तो ही arrives on time at the prison where the execution is to take place ओके तो यह क्या करता है तो यह हाला कि जो है अपने वक्त पर यह उस prison में पहुंच जाता है जहां पर इसको यह execution जो है वो करनी होती है यह जो एक्ट है इसको यह जो काम इसका अपना profession है इसको perform करना है वहाँ पर तो यह time पर वहाँ पर पहुंच जाता है मगर यह वो काम करता नहीं है क्यों? He does not go ahead with his duty तो वो अपनी डूटी करने से इंकार कर देता है Surprised and angered by his decision The governor demands reason for his insubordination ठीक तो अब क्या है जो वहाँ पर इनका officer होता है ठीक तो वो यह governor होता है वो इस बात से गहारत से चुरे में अव्बहुत खव़ा हो जाता है है कि execute कर सके किसी बंदे को बट जब इसमें अपनी duty करने से 49% कर दिया ऑगर्नर जो है इसके है जो आपकी ड्यूटी है तो आपने उस चीज से करने से क्यों इंकार कर दिया ठीक दा हैंग मैं चैंडिडली एक्ष्पेसिस इस मिस्गिविंग्स अबाउट कैपिटल पनिश्मेंट वीच अकॉर्डिंग तो हैंग मैं जो है यह क्या करता है यह अपनी जो है एक्स्पिलनेशन देता है क्यों जो इसको लगता है क्यों इसने अपना काम पर फॉर्मनिंग किया क्यों इसने वो हुकम जो है जो इसको मानना था उससे इसने मानने से इंकार कर दिया, तो ये अपना एक रिजन देता है, अपनी एकस्पिलेशन देता है, और ये इसमें कहता है, कि जो पनिशमेंट हम इनसान जाहें, दुसरे इनसानों को देते हैं, इसके मताबिक वो क्या थी, वो एक इन हुमन प्रेक्टिस थी, यानि कि इनसानियत से जो इनकार करता हूँ, तो इसको ये पता भी था, कि अगर मैं इनकार करता हूँ, कि मैं अपने जो हाइर ओफिजल्स है, उनका हुक्म मानने से मैं इनकार करता हूँ, तो इसको ये पहले से पता था, कि शाहिए इसके लिए उसे पनिश किया जाएगा, मगर फिर भी वो अपने जो अपना जो उसका प्लान था जो उसने आगे के लिए सोचा था वो उसी के साथ जो है continue करता है Wehomently denouncing the legal system which forces a person to kill a fellow human being in cold blood अब वो क्या करता है?वोह क्या क्या होता है कि इन ए forceful or passionate manner या विद great feeling जसे हम कहेंगे वो denounce करता है denounce होता है to declare publicly करना पता का और ता टीक्ली को तो गल टार पता और श्किल से उसे भी पनिश किया जाएगा तो in fact हम कह सकते हैं कि जो वहाँ पे law था या जो वहाँ का कानून था उसको वह clearly मानने से जो है deny कर रहा था इंकार कर रहा था the hangman emerges as a kind of a hero तो वह एक hero की तरह जो है emerge हो रहा था the other officials to refuse to fill in for him in fact they are secretly relieved that the execution does not take place तो जो बाकी सारे officials थे उन्होंने भी जो है वह उसका secretly उसका साथ दे रहे थे हलाकि वह भी अंदर ही अंदर खुश थे कि यह जो execution है अब यहाँ पर नहीं होगा for the readers the hangman raises some disturbing questions for अब जो यह है ना इसके पढ़ने वाले जो अभी हम पढ़ रहे हैं उनके लिए कुछ ऐसे वो question यह जो है यह play जो है raise करता है ठीक तो जिससे एक इनसान जो है वो disturb हो सकता है his immediate audience cheer his point of view and readers are left to ponder the institutional horror अब जो वहाँ के इस play के देखने वाले होते हैं तो उसके लिए वो cheer करते हैं क्योंकि उनके लिए एक hero बन चुका है तो आप चलते हैं हम इसके characters के उपर और जो इसका play है उसको हम पढ़ते हैं line to line में आपको meaning समझानी की कुछ करूँगा अभी के part में हम बस इतना ही करते हैं तो hopefully मैं यह उम्मीद करता हूँ कि आप जो है आपको यह समझ में आया होगा यह एक छोटी सी summary है हम कह सकते हैं कि इस hangman की जिससे आपको थोड़ा सा idea मिल गया होगा कि यह play कहता क्या है इस play में हम क्या पढ़ने वाले हैं तो अगर आप हमारी channel पे नए हैं तो प्लीज सब वीडियोज बनाते रहें